Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और आपको पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं उसका टॉपिक है ज़िंदगी आपको कौन सी Fated खुशी से नवाजने वाली है, कुदरत आपको कौन सी Fated खुशी से नवाजने वाली है। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी सिचुएशन के according आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं ज़िंदगी आपको, कुदरत आपको कौन सी Fated खुशी से नवाजने वाली है। ये एक टाइमलेस रीडिंग है गाइस, तो आप जब कभी भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। Okay, wish come true guys, ये आपकी इच्छाएं पूरी होना, आपके सपने साकार होना, आपके सपने जो है वो रियलिटी में बदलना गाइस। कोई बहुत बड़ा सपना आपने सोच रखा है, उसके बारे में आपको लग रहा है कि इसमें अगर मालिक ही मेरा सपोर्ट करे तो मेरा ये सपना साकार हो सकता है। काफ़ी सारी विश है गाइस आपकी, काफ़ी सारी इच्छाएं हैं, है ना। न केवल एक Fated कोई विश के बारे में है गाइस, कुछ है आपके मन में, बहुत कुछ है, है ना, बहुत कुछ है। और उसके बारे में कहा जा रहा है कि आपने जो भी सपना सोच रखा है अपनी लाइफ के लिए, है ना, कोई कोई बहुत बड़ी सफलता के बारे में सोच रखा है, कुछ बहुत बड़ा सोच रखा है आपने कि जो भी सोच रखा है ना वो वाकई में गाइस आपके भाग्य में लिखा हुआ आपके लिए Fated है कि उसके लिए बिल्कुल अपने फोकस को बरकरार रखना और अपनी मेहनत को बरकरार रखना, जो भी आपने सोच रखा है उसे आप लाइफ में अचीव कर पाओगे गाइस। चाहे कितनी भी नकारात्मकता के बादल क्यों ना छा जाए, लेकिन फिर भी कोई ना कोई ब्लेसिंग ना कोई ना कोई सपोर्ट, स्पिरिचुअल सपोर्ट आपको ऐसा मिलेगा कि आप अपने सपने को साकार कर जाओगे, है ना। मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि किसी ने बचपन से अपने लिए कुछ सोच रखा है कि मुझे लाइफ में ये अचीव करना है, कोई सफलता को अचीव करना है या कुछ प्राप्त करना है या अपने लिए कोई सपना संजो कर रखना है। चाहे हो सकता है बड़ा बिजनेसमैन बनना है, गवर्नमेंट जॉब प्राप्त करनी है, टीचर बनना है, इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, जो कुछ भी है, या इसके अलावा कुछ भी और भी हो सकता है, है ना, कि आपने अपने लिए कोई सपना संजो रखा है लेकिन उसकी पूर्ति करने में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आ रही है, कुछ ना कुछ दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ रहा है, या अभी हाल फिलहाल में आपको ये लग रहा है कि इतनी बाधाएं क्रिएट होने के बाद में आपको नहीं लगता कि आपका वो सपना साकार हो पाएगा। कहीं ना कहीं मन में एक निराशा के भाव, एक हर्मिट वाला भाव आप में चल रहा है कि उम्मीद की कहीं किरण नज़र नहीं आ रही है। अब मैं सोचूं इस सपने के बारे में तो क्या सोचूं, है ना। लेकिन यहाँ पर कहा जा रहा है गाइस, आपका जो भी सपना है, जो भी सपना है वो साकार होगा। इसमें रुकावटें बहुत आ रही है आपके, आपको चुनौतियों का सामना बहुत करना पड़ा। इवन स्पेशली ये कह सकती हूँ कि आपके घर परिवार का इर्द गिर्द का वातावरण भी कुछ ऐसा होगा जो आपके कदम रोकता है सपने को, सपने की ओर बढ़ने से। पर आपको रुकना ही तो नहीं है गाइस। ये तो आपके समय को वेस्ट करने के लिए सिचुएशन आपके इर्द गिर्द बनेगी, लेकिन ये आप पर निर्भर करता है कि आप उसकी तरफ ध्यान रखकर वहाँ पर फंसे हुए रहो या अपने कदमों को रोको ना, ये आप पर डिपेंड करता है, है ना। आप एक बात का ख्याल रखना कि अपनी एनर्जी को बैलेंस में रखना गाइस, है ना, और अपने सपने की तरफ दौड़ को कंटिन्यू में लगाना, अपने आप देखना। आपको ऐसा लगेगा कि मालिक के तरीके तरफ से ही स्पिरिचुअली कोई सपोर्ट मुझे मिल रहा है जो कहीं ना कहीं मुझे इस सफलता की तरफ आगे बढ़ा रहा है या इस सपने को साकार करने की तरफ आगे बढ़ा रहा है। आपके भाग्य में ये Fated खुशी लिखी हुई है कि आपने जो कुछ भी बचपन से आपने सोच रखा है ना, है ना, कि ये ये खुशी मुझे मिलनी चाहिए, ये ब्लेसिंग मुझे मिलनी चाहिए, वो मिलकर रहेगी गाइस। उसके बीच में बहुत सी प्रॉब्लम आ रही है, बहुत से लोग रोड़े बनने की कोशिश कर रहे हैं, आपको रोकने की कोशिश कर रहे हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी भी है गाइस जो मुझे ऐसा लगता है कि कभी अगर आपने अपनी कुंडली भी दिखवाई होगी ना, तो आपको यही कहा गया होगा कि ये चीज़ आपके भाग्य में नहीं लिखी हुई है, आपकी कुंडली नहीं बताती, आपका भाग्य नहीं बताता कि ये चीज़ आपको मिलेगी, लेकिन उससे विरुद्ध में जाकर कुछ चीज़ें आपको मिली है गाइस। स्पेशली बताया जा रहा है कि कुछ चीज़ें जो किसी ने आपको ये तक कहा होगा कि आपकी कुंडली में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी वो आपने प्राप्त किया है, फिर भी आपने प्राप्त किया है गाइस। कुछ चीज़ें आपने अपने कर्मों से प्राप्त कर ली है अपनी लाइफ में। तो मालिक इसी बात के बारे में कह रहे हैं कि ये चीज़ आपने ध्यान में रखना, अपने अपने दिमाग में रखना, विश्वास में रखना, ट्रस्ट में रखना कि आप अपने कर्मों को बरकरार रखो तो आपके भाग्य में जो नहीं भी लिखा हुआ ना वो भी मिल जाएगा। Fated जो लिखा हुआ है वो तो मिलेगा ही मिलेगा गाइस, है ना। वहाँ अगर आप अपने कर्म खराब नहीं करते हो ना तो डेफिनेटली उससे आपको कोई छीन नहीं सकता, चाहे आप वो ब्लेसिंग में ब्लेसिंग आने में डिले हो गया है, है ना, या फिर वो ब्लेसिंग अभी तक आपको मिली नहीं है, थोड़ा समय आपका ज़्यादा निकला है गाइस, आपकी एज के बारे में पता चल रहा है, है ना, कि आपका समय थोड़ा ज़्यादा बीत गया है और दिक्कत आपको इसी बात को लेकर हो रही है, मेरा समय वेस्ट होता जा रहा है, मेरा समय निकलता जा रहा है, मैं कैसे कुछ करूँगा, कैसे कुछ करूँगी। सब कुछ होगा गाइस, सब कुछ होगा। ये समय का जस्टिस आपके साथ देखना आप, है ना। जो सपने आपने संजो रखे ना वो रियलिटी में कैसे बदलते हैं, हकीकत में कैसे बदलते हैं, वो देखना। Fated खुशी ऐसी है गाइस कि आपके सारे कप्स को भर देगी, आपकी प्रॉब्लम्स को पूरी तरीके से ख़त्म कर देगी। लाइफ का कोई भी हिस्सा हो गाइस, हर एरिया में आपको विक्ट्री मिलना, हर एरिया में आप, आपका मन खुश रहना।
है ना। गुड फॉर्चून, आपका भाग्य का साथ आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है गाइस। सब कुछ ठीक हो जाएगा गाइस, यूनिवर्स पर बिलीव रखना, है ना। आपके मन में चिंताएं हैं अभी बहुत ज़्यादा, दो तरफ से किसी इंसान का कहते हैं ना कि ध्यान भटका हुआ ना, मुझे नहीं लगता दो तरफ से बहुत सारे मसलों पर आपका ध्यान अपनी लाइफ में अटका हुआ है गाइस। इमोशंस को लेकर भी है, मतलब गणित बहुत चल रही है गाइस आपके, काफ़ी सारे एरिया को लेकर ना आपकी लाइफ में परेशानियां बहुत क्रिएट हो रखी है, जो कहीं ना कहीं आपको इस सपने की तरफ आगे बढ़ने से रोके, आपकी इस खुशी की तरफ आपको आगे बढ़ने से रोके। ये परिस्थितियाँ जो बनी हुई है ना गाइस, ये यही चाहती है कि आप गिव अप कर दो, है ना। इसी वजह से आपको उलझाने की कोशिश में है, और कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि मैं अपनी इस खुशी की तरफ, है ना, आगे ना बढ़ पाऊँ, इस वजह से ये परेशानियाँ क्रिएट हो रही है। और लोग भी कहीं ना कहीं एक, एक कदम आपका खींचने की कोशिश करते हैं कि आप इस तरफ आगे ना बढ़ो, लेकिन आपको वही नहीं करना है गाइस, उसी बात के विरुद्ध में जाना है आपको, है ना। उतने लेवल तक की अगर सक्रियता रखते हो तो आपका जो भी आपने सोचा है ना गाइस, वो आपको मिल जाएगा, वो प्राप्त होकर रहेगा। यहाँ पर कोई हंड्रेड और वन परसेंट ट्विन फ्लेम एनर्जी में है गाइस, तो आपकी जद्दोजहद समय के साथ और आपकी लाइफ के साथ एकदम क्लियर पता चल रही है कि किस लेवल तक में आपने खुद को खंगाला है गाइस, किस लेवल तक में आप हील हुए हो या खुद को हील किया, या किस लेवल तक में आपने टॉवर मूवमेंट देखे हैं, है ना। इस यात्रा की शुरुआत आपके बचपन से हो गई है, और बचपन से कहता ना, बचपन को जिया नहीं है, बचपन से बड़े वाले बड़े होने के भाव ये आप में रहे हैं गाइस। रेस्पॉन्सिबिलिटी अपने उम्र से ज़्यादा की निभानी, ये आपके साथ कर्तव्य का निर्वाह और एक सच्चे होने वाला भाव भी, सब चीज़ें एक साथ गाइस, है ना। जहाँ पर कोई इंसान खुद के बारे में ना सोचकर उन्हें पता है कि उन्हें इस ड्यूटी का पालन करना है कि मुझे औरों के बारे में सोचना है। रियल ट्विन फ्लेम जर्नी यही होती है गाइस। बहुत सारे लोग भ्रम में रहते हैं, है ना, लेकिन ट्विन फ्लेम जर्नी का मतलब यही है त्याग और समर्पण। अगर किसी इंसान में कूट कूट कर भर जाते हैं ना, सबसे पहले उनकी टेस्ट होती है अपने परिवार को लेकर, अपनों को लेकर। वहाँ त्याग और समर्पण के भाव आप में है या नहीं है। अगर वहाँ करके दिखाते हो, वहाँ स्वार्थी नहीं होते हो ना, तब माना जाता है कि हाँ जी ये बंदा कोई स्पिरिचुअल जर्नी में है, चूजन वन भी हो सकते हैं, है ना। मकसद है आपकी लाइफ का, उसे पार पा जाओगे, प्राप्त कर लोगे, देखना, है ना। आपकी लाइफ थोड़ी अलग रहेगी गाइस और लोगों से। आप सोच रहे हो ना कि आपको समय के बाद में कुछ चीज़ें मिल रही है, है ना, या थोड़ा समय लग कर मिल रही है, तो ये पहले आपकी परीक्षाएं अच्छे से होती है गाइस कि अगर कोई बड़ी ब्लेसिंग एक नॉर्मल में नहीं गाइस, कुछ ऐसा विशेष अगर आपको मिले तो उस विशेष को संभालने के योग्य आप हो या ना हो, है ना। आपको मतलब थोड़ा टाइम लगा कर मिल रहा है गाइस, पर बहुत अच्छा मिलेगा, है ना। चाहे ये पर्सनल लाइफ को लेकर देख रहे हो, प्रोफेशनल लाइफ को लेकर देख रहे हो, आपको, आप यूनिवर्स को बहुत धन्यवाद करो कि आपको जो कुछ भी मिलेगा ये पक्का है। समय का जस्टिस देखना आपके साथ गाइस, कि इतना इंतज़ार करवाया है ना, वो इंतज़ार का फल कितना अच्छा मिलता है, ये सब्र का फल आपको कितना अच्छा मिलता है। बेसब्र बहुत हुए हो ना, अब वो वो इंतज़ार ख़त्म हो रहा है, है ना। चिंता मत करना गाइस, अभी तो ये न्याय का समय ही चल रहा है, है ना, कि वो आपके साथ न्याय हो, समय आपके साथ न्याय करे, कि आप जिसके योग्य हो, जिसके लिए बने हो, वो खुशी आपको मिल जाए। Fated, जो आपकी लिखी हुई लिखी हुई है, जिसके मार्ग में कोई भी रोड़ा डालने की कोशिश करे फिर भी वो आपको मिलेगी, उसी समय पर मिलेगी जिस समय आपको मिलनी है, और जिस स्थान पर मिलनी है उस स्थान पर मिलेगी। तो ये Destiny ने तय कर रखा है आपके लिए समय और स्थान, है ना। आप खुद ब खुद वहाँ तक पहुँच जाओगे, आपको अपनी तरफ से कोई प्रयास नहीं है इसमें, ये सारे प्रयास Destiny के हैं, है ना। तो चिंता मत करना गाइस कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, मुझे ये Fated खुशी मिलेगी नहीं मिलेगी। आभास तो है आपको कि ये चीज़ आपकी लाइफ में मिलेगी मिलेगी आपको, भले समय आपको कितना भी निराशावादी करने की कोशिश करे, आपको आभास है, आपकी इंट्यूशन को आभास है, क्योंकि जो लोग स्पिरिचुअल होते हैं ना, उन्हें पहले ही पता चल जाता है गाइस। हालांकि इल्यूजन हावी होने की कोशिश करती है, इल्यूजन मीन्स आपके आसपास की सिचुएशन, है ना, नकारात्मक सिचुएशन जो होती है ना, वो कहीं ना कहीं इल्यूजन पैदा करने की कोशिश करते हैं कि ये ब्लेसिंग आपको मिलेगी नहीं, या इसे आपको छोड़ देना चाहिए, बट नहीं, समय है ना उसकी ढाल बनकर खड़ा है गाइस। ये देखो नाइन नाइन का कार्ड आया है, विशेष कार्ड है गाइस, चूजन वन, कोई स्पिरिचुअल जर्नी में हो आप, है ना। यहाँ पर भी देखो कि गिव अप मत करना, बिल्कुल भी गिव अप मत करना, एंजल्स आपकी मदद करेंगे गाइस, है ना। नाइन नाइन की एनर्जी यही कहती है कि किसी बात को लेकर दुखी मत हो, हम्म समय अपने आप आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा कर देगा, बिल्कुल बाकायदा सब कुछ अच्छा कर देगा और आपको भी बड़ा पावरफुल कर देगा, ठीक है ना, कि आप अपनी लाइफ में जो भी चाहो ना उसे अचीव कर पाओ। और किसी बात को लेकर आप में जो असुरक्षा का भाव है, किसी हिडन परेशानी या किसी हिडन जैसे ब्लैक मैजिक हो गया या पता नहीं क्या, कोई नकारात्मकता से आप बहुत ज़्यादा दुखी हो, है ना, कि ये बार बार आपके खुशी में बाधक बनने की कोशिश कर रही है। तो जब कभी भी आपको कोई खुशी मिलेगी तो ये फिर से बाधक बनने की कोशिश करेगी ना जी। मैंने क्या कहा कि जब समय और स्थान मालिक ने निर्धारित कर लिया है, एक डेट मालिक ने आपके लिए निर्धारित कर लिया ना, तो चाहे कुछ भी हो जाए है ना, कोई साम दाम दंड भेद कुछ भी अपना ले, बट आपको फिर भी वो ब्लेसिंग मिलेगी। Fated कोई खुशी आपकी लिखी हुई है जो बहुत बड़ी है गाइस, बहुत बड़ी है। आपको उसके बारे में अंदेशा है, आपने उसका बहुत इंतज़ार किया है, उस बात को लेकर आपको अन्याय का सामना बहुत करना पड़ा है, लेकिन फिर भी वो खुशी आपके भाग्य में है, आपको मिलकर रहेगी। आपको उस बात को लेकर गिव अप नहीं करना है, जो भी सपना है उसकी तरफ आगे बढ़ो। Okay, so much to celebrate. Okay, देखो ये सेलिब्रेट करोगे गाइस, ये किसी के लिए शादी का है गाइस, क्योंकि यहाँ पर फोर ऑफ फ्रेंड्स का लग रहा है, है ना। ये खुशी आपको मिलकर रहेगी गाइस। शादी किसी की हो नहीं रही है, समय बहुत ज़्यादा निकल गया है, एज मुझे ऐसा लगता है तीस या थर्टी फाइव से ज़्यादा हो गई है, मे बी हो सकता है फोर्टी के पार भी हो गई है। तो ये आपको डर लग रहा है कि अब आपकी शादी कैसे होगी, होगी भी या ना होगी, ऐसा भी आपके मन में आ रहा है। जैसा मैंने कहा ना गाइस का अगर ट्विन फ्लेम जर्नी में हो तो आपकी लाइफ वैसे ही डिफ़िकल्ट निकली है, जिसमें आपको कहने की भी आवश्यकता है ही नहीं गाइस, क्योंकि ट्विन फ्लेम्स की जर्नी जो होती है ना बहुत मुश्किल होती है। कितनी तो हेल्थ के इशू उनको कह लो, कितनी तकलीफ़ें कह लो गाइस, परिवार को लेकर या किसी तरीके के सपोर्ट को लेकर, है ना। कुछ चीज़ें अगर मिली भी है ना तो वो आपके भाग्य से मिली है और कुछ भाग्य के विरुद्ध जाकर आपके कर्मों के आधार पर आपको मिली है, है ना। तो जो भी Fated चीज़ आपकी लाइफ में है ना गाइस, उसके बारे में तो आप सोच भी नहीं सकते या गिव अप नहीं कर सकते कि आपको वो आपको वो मिलेगी नहीं। गिव अप नहीं करना है गाइस, एक दिमाग में रखना है कि आज नहीं तो कल वो आपको मिल जाएगी, पर मिलेगी, पक्का मिलेगी, नो डाउट, कोई इसमें शक वाली बात नहीं है। उसके लिए बस समय ने आपको रेडी किया है और अभी आप इस इस मोड में हो, है ना, कि ये खुशी को आप संजो कर रख सको अपनी लाइफ में। तो अगर शादी के बारे में सोच रहे हो ना, अभी तक शादी नहीं हुई है, हो जाएगी, चिंता ही मत करो। ये देखो सेवन ऑफ कप्स का कार्ड आया है, यहाँ पर भी कप्स भरे हुए, यहाँ पर भी कप्स भरे हुए गाइस। आपको बेवजह की चिंताएं हैं किसी मामले को लेकर, है ना। आपके पास चॉइसेस आएगी गाइस। अगर काम के बारे में भी सोच रहे हो ना, है ना, बिजनेस के बारे में, काम के बारे में भी सोच रहे हो ना, अपॉर्चुनिटी नहीं है, अपॉर्चुनिटी भी आएगी आपके पास। आपके सपने को साकार करने के लिए खुद मौके आपके पास आएंगे। ये खुद अपॉर्चुनिटीज आपका भाग्य आपके लिए लेकर आएगा। आने वाले समय में गाइस आप अपने भाग्य का साथ देखना, किस तरीके से किस लेवल पर मिलता है आपको और कितनी सुरक्षा करता है आपकी, है ना। बहुत उच्च लेवल पर आपका भाग्य का साथ आपको देखने को मिलेगा, जहां किसी भी तरीके की बुरी योजना जो है ना वो आप पर लगेगी ही नहीं गाइस। आपके काम पर देख लो, अगर कोई कितने भी रोड़े डालने की कोशिश करेगा या कितनी भी नकारात्मकता सेंड करने की कोशिश करेगा, आपके काम में कोई बिगाड़ा होगा ही नहीं, आपकी लाइफ के किसी मामले में कोई बिगाड़ा नहीं होगा।
जब किसी इंसान का भाग्य इतना प्रबल हो जाता है ना, तो वो प्रबलता मतलब एक्शन में दिखती है गाइस, उनकी लाइफ के एरिया में दिखती है, है ना। ये आपके साथ होने वाला है, आपके कप्स भरे जाएंगे, भाग्य का बहुत बड़ा साथ मिलना गाइस। यहाँ पर भी कहा जा रहा है कि सेलिब्रेशन करने के लिए रेडी रहो गाइस, कि जो Fated खुशी आपके भाग्य में लिखी हुई है ना, ये बहुत जल्द बहुत जल्द आपको मिलने वाली है। और उसके लिए मालिक को धन्यवाद करना, छोटी-छोटी खुशी भी मिलती है तो उसके लिए भी मालिक को धन्यवाद करना। आपकी लाइफ में आपको पीस है, प्रॉस्पेरिटी है, ये बहुत जल्द मिलने वाली है गाइस। आपकी पर्सनल लाइफ बहुत अच्छी होने वाली है, बहुत अच्छी होने वाली है। पर्सनल लाइफ को लेकर ये आगे कुछ है, आपकी विश जो है ना ये फुलफिल होगी। यहाँ पर पहला ही कार्ड कहा गया गाइस कि आपके सपने का, जो भी सपना सोचा है ना, उसका साकार होना। यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है लग्जूरियस लाइफ का बारे में सोचा है आपने, इतना बड़ा मकान होना चाहिए, मुझे इतनी सारी सुविधाएं होनी चाहिए, है ना। और उसको लेकर अगर कोई कहे ना कि अभी के बारे में सोचे ना कि उस, उस लेवल तक लाइफ में सक्सेस मिली नहीं है, उस लेवल पर अभी तो स्टार्टिंग भी नहीं की है, तो कैसे ये लाइफ में मिलेगा या नहीं मिलेगी, ऐसा कुछ नकारात्मक मत होगा, है ना। भाग्य कब क्या दे दे कोई कुछ नहीं कह सकता। तो कुछ Fated चीज़ें ऐसी है गाइस, ऐसे सपना आपके साकार होने के बारे में बताया जा रहा है जो अभी बाकायदा आपको सपने लग रहे हैं, लेकिन वो हकीकत में बदलेंगे गाइस। मे भी हो सकता है इन दिनों में कुछ अलग तरीके के सपने आ रहे हैं, अच्छे सपने आ रहे हैं, सेलिब्रेशन वाले, शादी ब्याह के सपने आ रहे हैं कि किसी और की शादी में आप जा रहे हो, या फिर अपनी ही शादी के बारे में, या फिर अपने ही प्रेग्नेंट होने के बारे में, अपने ही गोदी में बेबी हंसता मुस्कुराता हुआ बेबी, कुछ ऐसा गाइस, है ना। तो ये भी आपको दिख रहे होंगे। तो ये बहुत शुभ संकेत है गाइस, ये सपने आपको शुभ संकेत दे रहे हैं आप, आपकी लाइफ की तरफ। ओके, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अपने बच्चों के एजुकेशन को लेकर कहीं ना कहीं परेशान हो। अपने बच्चे की आ, मतलब एक कहते हैं ना कि उच्च शिक्षा दिलाने के लिए एक पैसों की व्यवस्था के बारे में सोच रहे हो या कुछ ऐसा है। देखो मैं एक बात कहूँ, इसके लिए बहुत अच्छा रास्ता आपके बच्चों के ज़रिए ही आप तक पहुँचने वाला है। उनकी मेहनत, उनकी उपलब्धि कहीं ना कहीं सफलता दिलवाएगी गाइस। मे भी हो सकता है स्कॉलरशिप मिल जाए, ठीक है, मतलब आपके बच्चे की मेहनत को देखते हुए कहीं ना कहीं व्यवस्थाएं, प्रबंधन अपने आप होते हुए नजर आ रहे हैं गाइस। वो आपके बच्चे के भाग्य हैं, है ना, जिसकी वजह से परेशानी का सॉल्यूशन भी अपने आप निकल रहा है। स्कॉलरशिप के रूप में हो सकता है, किसी भी आधार के रूप में हो सकता है, लेकिन जहां आपको डर है ना कि आपके बच्चों की एजुकेशन रुक जाएगी या फिर जिस स्तर पर, उच्च स्तर पर आप शिक्षा दिलवाना चाहते हो ना, वो नहीं मिल पाएगी, ऐसा नहीं है गाइस। आपके बच्चों का भविष्य बहुत सुरक्षित है, है ना। और ये कहता है ना कि बहुत अच्छे लेवल की शिक्षा प्राप्त करना, ये भी उनके लिखा हुआ है। परेशान मत हो अपने बच्चों के भविष्य को लेकर, बिल्कुल परेशान मत हो। आपके बच्चों का भविष्य कभी खराब नहीं होगा, जैसा आप चाहते हो, ठीक है, वैसा उनकी लाइफ में अच्छा होगा, ठीक है। दूसरा मैं ये कह रही हूँ गाइस कि आपके भाग्य में बहुत बड़ा प्रमोशन आपको मिलते हुए दिख रहा है गाइस, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रमोशन आपको, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब में हो चाहे आप प्राइवेट जॉब में हो, ये सितंबर तक में आपको प्रमोशन मिलकर रहेगा गाइस, मिलकर रहेगा, ठीक है। और अगर आपका भाग्य अच्छा साथ दे आपका, ठीक है, तो डेफिनेटली मैं कह सकती हूँ गाइस कि नौ हफ्तों में ही हो सकता है कि आपको प्रमोशन मिल जाए, लेकिन इसी साल में आपको प्रमोशन मिलने की संभावनाएं लग रही है गाइस। कोई बॉस है आपका या कोई है आपसे, कोई अधिकारी हो सकता है जिसकी नज़र आप पर बहुत ज़्यादा है, आपके कामों पर, आपके गतिविधियों पर बहुत ज़्यादा नज़र है गाइस, और कहीं ना कहीं कोई आपसे प्रभावित भी है, है ना। तो मुझे ऐसा लगता है कि किसी की हेल्प हो सकता है कि आपको मिले, आपकी तरक्की में, आपकी उन्नति में किसी की हेल्प आपको मिलते हुए नजर आ रही है, ठीक है। एक बात कहूँ गाइस, पक्का यहाँ पर लग रहा है कि कोई गवर्नमेंट टीचर बनकर ही रहेगा, ठीक है। कोई उच्च अधिकारी या फिर हो सकता है प्रशासन में आप जाना चाहते हो, कोई डेफिनेटली जॉब की संभावना है ही है गाइस, है ना। ना केवल गवर्नमेंट जॉब की, आप जिस भी जॉब के बारे में सोच रहे हो ना, एक अच्छे स्तर की जॉब आपको मिलकर रहेगी, ठीक है ना जी। ओके, पर चीज़ों में सुधार होते हुए नजर आ रहा है। किसी मामले को लेकर कहता ना कि क्लियरिटी आपको अपनी लाइफ को लेकर भी ये समय आपको देगा गाइस, ठीक है। कुछ कुछ चीज़ों में ऐसे ही चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर आप बिल्कुल आ, कह सकते हैं कि आपके मन में ये भाव आ गए थे, गिव अप वाले भाव ही कह सकते हैं गाइस, या ये कह सकते हैं कि निराशा बिल्कुल तरीके से उत्पन्न हो गई थी कि अब वापस से कुछ चीज़ें ठीक नहीं होगी, लेकिन ये आपके भाग्य में Fated है कुछ चीज़ें गाइस ऐसी जो एक बार आपसे छूटी है लेकिन फिर से आपको मिलेगी, यानी किस्मत आपके लिए कोई मौके दोबारा लेकर आएगी गाइस, है ना। मे भी हो सकता है जैसा मैंने कहा ना कि कोई सपना हो सकता है कि इसे पूरा करने के बीच में एक गैप आ जाना या कोई ऐसी रुकावट आ जाना जिसकी वजह से एक समय के लिए सपना आपसे छूट गया है या कोई ब्लेसिंग आपको मिलने से रह गई है, लेकिन फिर से कहता है ना कि जैसा आपके भाग्य में लिखी हुई है, है ना, और एक निर्धारित समय पर लिखी हुई है, तो उसके लिए आपको फिर से दोबारा वो खुशी का मिलना गाइस, उसको लेकर अगर आपके मन में कोई गलतफहमी है या फिर आ, थोड़ा सा आपको रेडी करने की आवश्यकता थी तो वो समय ने आपको रेडी कर लिया है है ना? तो फिर से दोबारा से कहता है ना गाइस, कुछ कुछ मिलना आपको, मे भी हो सकता है ये अपॉर्चुनिटी हो सकती है जिसका आप सोच रहे हो कि फिर से मेरी लाइफ में आ जाए, है ना? या कुछ भी ऐसा जो ब्लेसिंग के तौर पर है, ये वापस से आपकी लाइफ में आएगी। और इसे लेकर जो भी परेशानी क्रिएट हुई है ना, उसे भूलने की कोशिश करना गाइस। अगर कोई लोग भी इसमें बाधक बनने की कोशिश कर रहे थे तो उसे भी भूलने की कोशिश करना, ठीक है? और जो मिल रही है खुशी उसे एक्सेप्ट करना गाइस, क्योंकि समय आपको लाइफ को लेकर बहुत बड़ी क्लैरिटी देने वाला है कि आपको डायरेक्शन क्या चूज करना है। मे भी हो सकता है खूब सारे चॉइसेस आए, अपॉर्चुनिटी खूब सारी आई, लेकिन आपके लिए क्या बेहतर है उसको आप अपना लो, है ना? भ्रमित ना हो आप अपनी लाइफ में। इन चीज़ों के बारे में कहते हैं कि आपको अब पता है कि अब मुझे आगे करना क्या है अपनी लाइफ में। और ये किसी इंसान को पता चल जाता है, एक डायरेक्शन पता चल जाता है ना, तब उनका समय खराब होता नहीं है। और आप अब अपना समय खराब नहीं करना चाहते, उसी तरफ बढ़ रहे हो गाइस, है ना? उसी तरफ बढ़ रहे हो बिल्कुल। ये लो, अच्छे पल आपकी लाइफ में आने वाले हैं गाइस, है ना? एक फिर से कहता है देखो यहाँ पर भी बिल्कुल कि एक नई शुरुआत के बारे में कहा जा रहा है, यहाँ पर भी एक लाइफ की नई शुरुआत के बारे में कहा जा रहा है कि ज़िंदगी कहते हैं किसे, सुख, सुख को भोगना किसे कहते हैं, सुख को जीना किसे कहते हैं, है ना? लाइफ को आसान होना किसे कहते हैं। महत्वपूर्ण घटनाएं होंगी गाइस आपकी लाइफ में। रेड और ब्लू का कॉम्बिनेशन भी आया है। जो Fated बाकायदा गाइस आपके भाग्य में है ना, उनको अब आप अब जियोगे। आखिर हैप्पीनेस क्या होती है ये अब आप देखोगे गाइस। रोशनी क्या होती है, सूर्य का उजाला क्या होता है, है ना? मतलब छोटी छोटी चीज़ों में एक खुशी का भाव अब आप में देखने को मिलेगा। ये देखो गाइस, बहुत परिवर्तन आपकी लाइफ में लेकर, बहुत अच्छे एक्सपीरियंस आप करने वाले हो लाइफ में, है ना? लाइफ के प्रति आपका नजरिया भी बदल जाएगा, बहुत शांत हो जाओगे गाइस। एक जैसे उलझा हुआ दिमाग जो है ना वो इतना सुलझ जाएगा, है ना, कि समस्याओं का निवारण किस तरीके से शीघ्रता से करते हैं, है ना? बिल्कुल वो वो एनर्जी आपकी हो जाएगी। ज्ञान बहुत आएगा गाइस, समय दर समय ना आप में ज्ञान बहुत ज़्यादा आएगा, बहुत ज़्यादा। और ये ज्ञान आपका आधार बनेगा आपके लिए अबंडेंस के लिए। ये आपको अबंडेंस के रास्ते प्रशस्त करेगा गाइस। ज्ञान तो बहुत है, बुद्धि भी बहुत है, लेकिन कहता ना उसका उपयोग करने के लिए एक एक प्लेटफॉर्म मिल जाना, है ना, एक कोई सोर्स मिल जाना, वो सोर्सेस आपके लिए आएंगे गाइस। और ये सोर्सेस क्यों आ रहे हैं? क्योंकि आपके लिए अबंडेंस के रास्ते खुल रहे हैं, वो पोर्टल आपके लिए ओपन हो रहे हैं जहां पर आपकी मेहनत रंग लेकर आए, आपके सपनों को साकार किया जाए, है ना। और यहाँ पर मैंने कहा ना कि शादी की संभावना भी लग रही है, परेशान मत होना, दुखी मत होना कि अभी तक शादी हुई नहीं है, हो जाएगी, बहुत अच्छे इंसान से होगी गाइस।
है ना। कभी-कभी कोई बहुत बड़ी ब्लेसिंग मिलती है ना, तो उसके लिए हमें रेडी किया जाता है कि हम उस ब्लेसिंग को समझ पाए। इमोशनली हम इतने कैपेबल हो जाएं कि कभी लाइफ में अगर उतार चढ़ाव भी आ जाए ना, तो मतलब ऐसी ब्लेसिंग को हम जाने ना दें और जाए भी ना लाइफ से, ये क्योंकि ये तो हमेशा के लिए होती है, है ना। तो कोई कहता ना कि स्थायित्व लेकर कोई ब्लेसिंग आपकी लाइफ में आ रही है जो हमेशा के लिए आपकी लाइफ में रहेगी, इसके लिए आपको समय लगाएगा, आपको उस योग्य बनाया गया है। अब देख लो आपके कितने बदलाव आए हैं आपकी लाइफ में, आपको लेकर, आपकी परिस्थितियों को लेकर, आपके समय को लेकर कितना बदलाव आया है, कितना बैलेंस आया है, है ना। कुछ Destiny की आपके लिए स्ट्रेटजी चल रही है गाइस, और शुरुआत हो चुकी है, है ना। कुछ चेंजेस होने की शुरुआत हो चुकी है। बहुत जल्द कोई ना कोई सेलिब्रेशन आप अपनी लाइफ में मनाओगे मनाओगे गाइस। कुछ तो आपकी लाइफ में होगा ही होगा। शादी समारोह का लग रहा है गाइस, सगाई का लग रहा है, कुछ होगा आपके घर परिवार में आपको लेकर है गाइस। प्रपोजल भी आ सकता है। मतलब एक अगर किसी इंसान से आपकी बातचीत बंद हो रखी है ना, उनसे आपकी बातचीत सबसे पहले तो वापस से स्टार्ट होगी, ठीक है। जैसा मैंने कहा ना कि कुछ खोया हुआ सा, एक बार में कुछ खो गया था, वो फिर से आपको प्राप्त होगा, ठीक है ना। गलत फहमियाँ या कुछ एक धुंध सी किसी बात पर लेकर मची हुई थी ना, वो खत्म होती हुई नजर आ रही है गाइस। एक नकारात्मकता चाहे आपकी लाइफ के किसी भी मामले में, चाहे पर्सनल लाइफ को लेकर हो, प्रोफेशनल लाइफ को लेकर हो, जो अभी बीते सात आठ महीनों में कोई नकारात्मकता बेवजह की आपकी लाइफ पर चल रही थी ना, वो खत्म हो रही है गाइस। आपकी क्रिएटिविटी को भी आप उभारोगे गाइस। अपनी क्रिएटिविटी को अपनी एनर्जी के आधार पर खुद बाहर लेकर आने की कोशिश करोगे, उस पर वर्क करोगे, है ना। मेहनत बहुत करने वाले हो गाइस। आने वाले समय में आप वर्कोहॉलिक बहुत ज़्यादा हो जाओगे, है ना। महत्वाकांक्षी बहुत होगे गाइस। आपको अगर कोई सफलता भी मिलेगी ना, तो वहां पर रुकने वाले नहीं हो आप, कि कोई तरक्की मिल गई, कोई प्रमोशन हो गया तो वहां पर रुक गए ना। आप महत्वाकांक्षी इतना हो गए कि मुझे और ज़्यादा लाइफ में अचीव करना है, और ज़्यादा कुछ प्राप्त करना है। आपके घर परिवार का माहौल भी अच्छा होने वाला है गाइस। फैमिली को लेकर चिंताएं भी है ना आपकी, वो भी दूर होने वाली है। तो लाइफ में अव्यवस्था उत्पन्न हो गई थी ना, वहां पर कुछ ना कुछ व्यवस्थाएं होती हुई बैलेंस आते हुए नजर आ रहा है गाइस, कि आप यथार्थता के धरातल पर जाकर चीज़ों को सोचो कि लाइफ में चीज़ें किस तरीके से चल रही है, उन्हें हमें कैसे हैंडल करना, उन सब के बारे में एक बार अच्छे से विचार आना, सोचना, है ना, फिर निर्णय लेना, ये सब चीज़ें आपके साथ हो रही है गाइस।
Okay, seven of wands guys, आपका मणिपुर चक्र एक्टिव है गाइस, है ना। वो ऑरा बना रहा है आपके लिए, एक प्रोटेक्शन का काम कर रहा है, सुरक्षित कर रहा है आपको। हर तरीके की नकारात्मकता आपसे दूर जाए, इस तरीके की कोशिशें चल रही है। इवन मैं कह दूँ आपको कि जो भी लोग आपका कॉन्फिडेंस तोड़ने की कोशिश करते हैं ना, जिनके बारे में आपको पता चल गया है कि ये लोग कहीं ना कहीं मैं कुछ भी कर लूँ, मैं किसी भी तरीके से सोच कर कोई फैसला लूँ, कोई एक्शन लूँ ना, तो ये लोग मुझे मेरा आत्मविश्वास को तोड़ने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों के बारे में आपने दूरी बना ली है कि मैं अपने आसपास भी इनको भटकने ना दूँ, ये हमेशा मेरे आत्मविश्वास को तोड़ने की कोशिश करते हैं, उनसे आप दूरी बना रहे हो क्योंकि आप अपने आत्मविश्वास को तोड़ना नहीं चाहते। समझ आप में आ गई है इसका आपको आपको करना क्या है, आपको अपनी प्रोटेक्शन कैसे करनी है, ये कहता है ना वो रणनीति जीवन को लेकर, वो आपको समझ में आ गई है। आप या तो कान्हा जी के मोटिवेशनल थॉट जो होते हैं ना वो देख रहे हो, या किसी तरीके के मोटिवेशनल थॉट्स जो है ना, या आप सुन रहे हो, कुछ कर रहे हो, ये कहीं ना कहीं आपके लिए काम कर रहा है गाइस, है ना। खुद को हील करने के लिए जो कुछ भी प्रयास आप करो, चाहे मेडिटेशन कर रहे हो, चाहे अच्छे विचारों वाले वीडियोस देख रहे हो, काम कर रहा है आपके, है ना, काम कर रहा है। द वर्ल्ड गाइस, एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, एक नए सर्कल में प्रवेश कर जाना आपके, है ना। मतलब जिस एक्शन को लेने से डर लग रहा था उस एक्शन को लेकर आगे बढ़ना, ये भी आपके साथ हो रहा है, ठीक है। आपका भविष्य गाइस बहुत कुछ लेकर बैठा है और उसके लिए आपको खुद को रेडी कर रहा है और आगे बढ़ाने के लिए आपकी एनर्जी को डेवलप कर रहा है। आपकी एनर्जी देखो धीरे धीरे कितनी डेवलप में हो रही है, है ना, कितनी विकसित हो रही है। आपको खुद को समझ में आ रहा है स्पिरिचुअलिटी के बारे में, साइन के बारे में कि किस साइन के दिखने से क्या होता है, मतलब खुद को प्रकृति के साथ जोड़ने की भी कोशिश कर रहे हो। बहुत अच्छे काम कर रहे हो गाइस, जिससे मन खुश रहे आपका, निराशावादी ना हो। और जो मैंने कहा ना कि थोड़े बहुत हर्मिट वाले मोड में हो, उससे खुद को बाहर निकालने की भी कोशिश कर रहे हो। कहीं ना कहीं आभास है भाई, मालिक ने बच्चे को आभास दिलवा दिया है कि आप कोई स्पिरिचुअल यात्रा में हो या फिर आपको लाइफ में बहुत कुछ कोई बड़ा आपका Fated आपने नस, आपके नसीब ने कुछ आपके लिए बचा कर रखा है, वो आपको मिलेगा। और ये आभास है किसी को, है ना, भले ही तकलीफ में है लेकिन आभास है। पेज ऑफ वैंड्स, सब पता है गाइस आपको, आपसे छुपा हुआ कुछ नहीं है, है ना। आपको अच्छे से पता है कि आप किस ओर बढ़ रहे हो और आपको आगे भविष्य में क्या मिलेगा। किसी को अपनी मंजिल के बारे में पहले से पता है गाइस, पहले से पता। ये नाइट ऑफ वैंड्स का कार्ड है, लेकिन यहाँ पर मुझे दो बातों के बारे में पता चल रहा है। एक तो बड़ी सफलता के बारे में और दूसरा है मैरिज के बारे में।
है ना। अगर आपकी शादी अच्छी नहीं चल रही है, उसमें कोई विवाद है गाइस, परेशान मत हो। आपको लग रहा है ना इतनी कोशिशें कर ली लेकिन ठीक नहीं हो रहा है, मुद्दा कहीं से कहाँ पर पहुँच रहा है, सब कुछ ठीक होगा गाइस, सारी गलतफहमियां दूर होगी। अगर पार्ट, आपके पार्टनर ने आपके साथ गलत बिहेवियर करा है तो माफ़ी भी मांगेंगे गाइस, लेकिन सब कुछ कहता है ना सुधार में आएगा, यहाँ पर पता चल रहा है। और अगर परिवार का मसला है वहाँ पर भी चीज़ें ठीक होगी, है ना। परेशान मत होना गाइस, परेशान मत होना। कुछ मामलों में ना रिकवरी इस तरीके से है गाइस कि जहाँ पर इंसान की उम्मीदें ख़त्म होती है ना कि अब पॉसिबल नहीं है इन चीज़ों में सुधार होना, वहाँ पर वो पॉसिबिलिटीज़ बन जाना। आप खुद मैनिफेस्ट भी कर रहे हो, ठीक है। ये ये कार्ड आजकल आ रहा है गाइस, ये कार्ड कईयों रीडिंग में आजकल इन दिनों में आ रहा है, जो कह रहा है एट ऑफ वैंड्स का कार्ड, गुड न्यूज़ मिलना गाइस, कोई शुभ समाचार आपको मिलने ही मिलने हैं। ये प्रमोशन के हो सकते हैं, आपकी तरक्की के हो सकते हैं, किसी भी बात को ले लेकर हो सकते हैं जिसको लेकर आपका इंतज़ार चल रहा है। इंतज़ार ख़त्म करने वाली कोई गुड न्यूज़ पक्का मिलेगी आपको, ठीक है। या आपका कोई आइडिया है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, किसी काम में आपने आइडिया लगाया वो सफल होगा गाइस, ठीक है। ये देखो साइन मिल रहे हैं आपको, क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी में हो, जो कह रहा है कि एक जैसा साइन आपको बार बार मिल रहा है। हो सकता है कि जोड़े में बर्ड्स का दिखना या एक पक्षी का दिखना, एक ही जैसा साइन आपको बार बार मिल रहा है, जो एक विशेष घटना के बारे में कह रहा है गाइस, जो सडन आपकी लाइफ में बनेगी। टेन ये फाइव ऑफ पेंटिकल्स है ना, पैसों पैसों को लेकर चिंताएं आपकी ख़त्म होने वाली है, उसको लेकर भी आपकी दुविधाएं ख़त्म होने वाली है कि अगर कोई अपॉर्चुनिटी आती है उसको लेकर कन्फ्यूज़न है तो उस कन्फ्यूज़न से आप बाहर आ जाओगे, ठीक है। आपको मदद मिलने वाली है गाइस, ठीक है। यहाँ पर भी फोर ऑफ कप्स का कार्ड आया है, यानी संघर्ष जो थे ना वो ख़त्म हो रहे हैं गाइस, क्योंकि फोर फोर की एनर्जी यहाँ पर ट्रिपल फोर में नज़र आ रही है। और नाइन नाइन का कार्ड भी आया है जो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स के ख़त्म होने के बारे में और एक Fated खुशी के लाइफ में मिलने के बारे में बताता है, ठीक है। तो परेशान मत होना गाइस, जो भी आपके भाग्य में खुशी का मिलना लिखा हुआ है बहुत जल्द शीघ्र अति शीघ्र वो आपकी लाइफ में दस्तक दे रही है। और उसके लिए आपको जितना रेडी करना था, आपकी परेशानियां क्रिएट करके, आपकी लाइफ में चैलेंजेस क्रिएट करके, तो सब सबको आपने पार किया है और अब आपकी लाइफ में एक नए चैप्टर की शुरुआत हो रही है जो ये ब्लेसिंग, ये Fated खुशी आपको देगी, ठीक है। तो आपका भविष्य कह सकते हैं गाइस कि पर्सनल लाइफ को लेकर और प्रोफेशनल लाइफ को लेकर बहुत बैलेंस में रहेगा, ठीक है। तो परेशान मत होना। हो सकता है कि गाइस नौ हफ्तों में कुछ बड़ा आपकी लाइफ में हो, कुछ वो प्राप्त हो जाए आपको जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो। तो ये नौ हफ्ते बहुत खास रहने वाले हैं, ठीक है ना जी। तो गाइज़ ये थी आज की रीडिंग, I hope आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।